हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी के लिए बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम इस कार्यक्रम में जो चर्चा आपके साथ करने वाले हैं, ये चर्चा वार्षिक राशिफल को लेकर के है साथियों। और ये वार्षिक राशिफल है आने वाला जो नववर्ष है 2024, उसके विषय में। और हम मेष लगन राशि से लेकर के और मीन लगन राशि तक के जो जातक हैं 12 लगन राशियों के, सभी को बताएंगे कि अलग-अलग राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 कैसा आने वाला है, कैसा रहने वाला है, किस प्रकार के रिजल्ट्स आपको इस वर्ष 2024 में भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में मिलने की संभावना अधिक बनेगी। इसके विषय में हम आपसे बात करेंगे, चर्चा करेंगे। और जो भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में रिजल्ट्स की हम बात कर रहे हैं कि किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की बात मतलब संभावना रहेगी, उन क्षेत्रों की पर्टिकुलर उन फील्ड्स को लेकर के भी आपसे बात करेंगे। जैसे कि आपका करियर है, प्रोफेशन। हर व्यक्ति के जीवन में जो प्रोफेशन होता है, उसका करियर होता है, वो बहुत अहम होता है, बहुत मायने रखता है, क्योंकि पूरे जीवन की जो सारी नैया है वो उसी पर ही टिकी रहती है। चाहे आप व्यापार करते हैं, बिजनेस कर रहे हैं, चाहे आप एम्प्लॉई हैं, कहीं जॉब करते हैं, जो भी आपका काम है। और अगर आप व्यापारी भी हैं, कितने ही बड़े व्यापारी हैं, कितने ही बड़े बिजनेस टाइकून हैं, कितने ही बड़े बिजनेसमैन हैं, लेकिन अगर ग्रहों का साथ और ग्रहों का सपोर्ट आपको नहीं होगा तो वहाँ पर आपको भी परेशानियों का सामना उठाना पड़ सकता है। इसी प्रकार रोजगार में भी, और जब ग्रहों का सपोर्ट नहीं होता है तो अनेकों अनेक परेशानियां और कठिनाइयों का सामना व्यक्ति को अपने जीवन में करना पड़ जाता है। तो यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहले आपके करियर को लेके, आपके प्रोफेशन को लेके। दूसरी पॉइंट जो होगा चर्चा का जो रहेगा वो रहेगा आपके धन की स्थिति कैसी रहने वाली है इस वर्ष, और सुख सुविधाओं का कितना लाभ ले पाएंगे। और सुख सुविधाओं के साथ साथ फिर आगे आपसे बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री पर। जो पॉइंट नंबर थ्री होगा कि भाई आपका पहले से कहीं रोमांस चल रहा है तो उस रोमांस की स्थिति कैसी रहने वाली है। शादी का कोई प्लान अगर आप रखते हैं अपना वर्ष 2024 के लिए तो क्या संभव हो पाएगा, ग्रहों का सपोर्ट आपको मिल रहा है क्या, इसकी बात करेंगे। और आगे बात करेंगे फिर कि अगर आप विवाहित हैं, चाहे महिला हैं या पुरुष, मेल हैं या फीमेल, तो आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है इस वर्ष 2024 में।
आगे इसके नेक्स्ट पॉइंट होगा कि आपके फैमिली रिलेशंस कैसे रहेंगे, पारिवारिक संबंध, यानी कि परिजनों के साथ आपका तालमेल कितना रहेगा, कैसा रहेगा, इसकी भी चर्चा होगी। और फिर जो माता पिता हैं उनकी संतान से उनको किस प्रकार के इस वर्ष 2024 में रिजल्ट्स मिलने की संभावना बनेगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और जो स्टूडेंट्स हैं वे अपनी स्टडी को लेकर के, एजुकेशन को लेकर के कितना सक्सेस उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा, या कम मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा, जो भी होगा उसकी भी बात करेंगे। और अंत में बात करेंगे आपके स्वास्थ्य को लेकर के। तो साथियों, मैं आपसे अब सबसे पहले बात करना चाहूँगा आपके प्रोफेशन को लेकर के, करियर को लेकर। देखिए साथियों, यहाँ जो ग्रहों की स्थिति को हम देख पा रहे हैं आपके चार्ट में, पहली बात तो यह कि जो हमारे कन्या लगन राशि के जातक हैं उनकी विषय में हम बात कर रहे हैं इस कार्यक्रम के दौरान, यानी कि जिनका विर्गो असेंडेंट बनता है। और ये भी आपको बता दें साथ ही साथ चर्चा से पहले कि ये जो कार्यक्रम है लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। तो जो हमारे कन्या लगन राशि के जातक हैं उनके विषय में ये चर्चा है आज के इस कार्यक्रम के दौरान, जिनका विर्गो असेंडेंट बनता है। तो पहले सबसे बात करेंगे आपसे आपके करियर को लेके, प्रोफेशन को लेके, कि ये वर्ष 2024 आप कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके लिए कैसा रहने वाला है करियर के हिसाब से। तो आपके करियर के हिसाब से जो ग्रहों के संकेत हैं वो कुछ इस प्रकार के संकेत हैं साथियों कि देखिए, इसमें तो कोई दो राह नहीं है कि आपका जो भाग्य है वो तो आपको सपोर्ट करेगा करेगा, लेकिन ये भाग्य का सपोर्ट भी आपको तभी मिलेगा साथियों जब आप अथक परिश्रम, अथक प्रयास करेंगे अपने कार्य क्षेत्र में। ये भी बहुत आवश्यक है कि आप कितना प्रयास कर रहे हैं, कितना परिश्रम कर रहे हैं, इस पर भी काफ़ी चीज़ें निर्भर करेंगी। कहने का मतलब होता है कि एक तो चीज़ वो होती है, आप आपको थोड़ा सा यहाँ पर डिफाइन कर देते हैं भाग्य को लेकर के। एक तो वो होता है कि जो व्यक्ति चांदी की चम्मच मुंह में लेकर के पैदा होता है, धनी मानी घर में पैदा होता है, किसी अच्छे परिवार में पैदा होता है, किसी रिच फैमिली में पैदा होता है, तो उसके लिए तो सब सारी सुख सुविधाएं बचपन से ही मौजूद होती हैं। एक वो लोग होते हैं कि जो कि सामान्य परिवार में या किसी गरीब परिवार में उनका जन्म होता है और उसके बाद वो फिर परिश्रम करके रिच बनते हैं अपनी मेहनत के दम पर, तब उनका भाग्य उनका साथ देता है। यहाँ पर स्थिति जो है साथियों, आप कन्या लगन राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 में कुछ इसी प्रकार की ही बन रही है कि जितना आप मेहनत करके आगे बढ़ेंगे उतना ही भाग्य आपका साथ देगा। यानी कि अगर आपने परिश्रम कम किया है तो उसके कम परिणामों की प्राप्ति होगी, यानी कि भाग्य आपके परिश्रम के साथ साथ चलेगा।
जितनी मात्रा में परिश्रम होगा उतना ही मात्रा में भाग्य आपको सपोर्ट करेगा। बस ये आपको समझना होगा कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं। आप अपनी मेहनत से अपने भाग्य को चमकाना चाहते हैं तो जरूर चमका पाएंगे। हमने इतनी सी बात में आपके करियर को लेकर के वो सारी बातें समझाने की कोशिश की है और हम उम्मीद रखते हैं कि हमारी बात आपके बहुत आसानी से समझ में आ रही होगी। बात कर लेते हैं धन की, कि धन की स्थिति कैसी रहेगी। प्रिय साथियों, आपको बताना चाहेंगे और यहाँ पर आपको सचेत भी करना चाहेंगे, और सचेत कुछ ऐसा करना चाहेंगे कि देखिए, धन का आगमन तो आपके लिए रहेगा, ऐसा नहीं है थोड़ा हो सकता है रुक रुक के हो, यानी कि जितना धन आज आना चाहिए था उतना आज ना आकर के कुछ दिनों के बाद, कुछ समय के बाद आए। धन का आगमन तो होता ही रहेगा, थोड़ा रुक के या थोड़ा बाद में या पहले, उसकी बात नहीं है। बात यह है कि धन जो आता है, क्या हम उसको सही जगह इन्वेस्ट कर पाते हैं अपने लॉन्ग टर्म एक तरीके से गेन लेने के लिए, उसका मॉनेटरी गेन लेने के लिए, या उसकी सेविंग कहीं अच्छी ढंग से कर पाते हैं ताकि उसका हमें आने वाले दिनों में अच्छा रिटर्न मिल सके। बात तो ये होती है, लेकिन यहाँ पर स्थिति जो नज़र आ रही है वो थोड़ा इससे डिफरेंट है, और वो ये है कि धन का आगमन तो जैसा हमने कहा होगा, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा आपके धन का खर्च का भी योग बना हुआ है। और अब साथ के साथ आपको एक बात यहाँ पर और बता दें इससे जुड़ी हुई कि देखिए, अगर आप कोई व्यापारी हैं या अपना व्यापार करना चाहते हैं या कोई अपना व्यापार आरंभ करना चाहते हैं, नया स्टार्टअप है आपका, तो उनके लिए भी हम ये बात बताना चाहते हैं कि देखिए, बैंक आदि से लोन वगैरह के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं या करेंगे इस वर्ष 2024 में, तो बात तो आपका हो जाएगा, कंप्लीट काम बन जाएगा, लोन भी मिल जाएगा बैंक से, जो या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर आप अप्लाई कर रहे हैं जा कर के, तो वहाँ से भी अप्रूवल हो जाएगा, वहाँ से सैंक्शन भी हो जाएगी आपके लोन की, पैसा भी आपके हाथ में आ जाएगा। लेकिन सही बात जो समझने वाली है वो ये है कि वो पैसा आपका बिल्कुल सही तरीके से, सही टाइम पर, सही जगह पर इन्वेस्ट आपके द्वारा हो पाएगा, इस पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। कहीं प्लानिंग आपकी कुछ और हो और इम्प्लीमेंट कुछ और हो जाए आपके द्वारा, इसका भी पूरा बना हुआ है योग, तो इसका भी ध्यान रखिए कि जिस कार्य के लिए आप लोन ले रहे हैं या पैसा उठा रहे हैं आप लोन के तौर पे, उसी में ही वो पैसा लगे और बहुत ही सिस्टमेटिक प्लानिंग के साथ ये काम अगर आप करेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना तो आपका बजट इतना बुरी तरह से बिगड़ जाएगा कि आप उस सब चीज़ों को देख करके काफ़ी अपसेट भी हो सकते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी होंगी इस वर्ष 2024 के लिए।
यूँ तो मैंने जैसा कहा कि आपके कार्य बन जाएंगे, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से कोई रिलेटेड जो भी आपका काम है रुका हुआ वो पूरा हो जाएगा, लोन वगैरह की प्रॉब्लम पूरी हो जाएगी, ये सब हो जाएंगी चीज़ें। विरोधी भी आपके शांत रहेंगे। अगर आप एम्प्लॉई हैं, जॉब कर रहे हैं, वहाँ पर आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करने वाले विरोधी, जो आपका विरोधी पक्ष है, शत्रु पक्ष है कह सकते हैं, जो भी कह सकते हैं आप, अपोनेंट्स आपके, वो आपके लिए कोई ज़्यादा कोई हैचिंग नहीं कर पाएंगे। करेंगे भी तो उसमें उनको कोई सक्सेस नहीं मिलेगी। ये भी एक अच्छी बात है, एक प्लस पॉइंट जा रहा है आपके फेवर में है। तो जो भी काम करें, मेरा कहने का भाव यहाँ पर यही है आपसे कि जो भी आप प्लानिंग करें, बहुत यथार्थवादी योजना बनाएं, बिल्कुल प्रॉपर प्लानिंग करके काम करें और उसको प्रॉपर टाइम पे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करें। ज़्यादा सफलता के चांसेस रहेंगे उसमें आपको, ग्रह भी आपको सपोर्ट करेंगे। कहीं भी कुछ भी लैप्सेस नहीं होने चाहिए, इस बात का बहुत ध्यान रखना है आपको। और साथियों, आगे बात करेंगे धन की स्थिति की, तो हमने बात करी ली, सुख सुविधाओं की बात कर लें। देखिए, आपका जो पैसा है इस वर्ष 2024 में, इस बात की भी बहुत अच्छी संभावना है कि प्रॉपर्टी आदि में भी आप खरीद फरोख्त में अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। चलिए, ये तो एक अच्छी बात है। प्रॉपर्टी में तो आजकल इन्वेस्ट करने का मतलब है कि एक अच्छी रिटर्न की गारंटी होती है, लेकिन ये भी बात है कि उस पैसे को आप किस टाइप की प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहे हैं। कई बार पैसा फंस भी जाता है, तो ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन इस बात की उम्मीद और संभावना बहुत अच्छी है इस वर्ष कि आप कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी डील करेंगे और वो डील आपकी सक्सेस हो, इस बात की संभावना ज़्यादा है। पहले से कोई प्लानिंग अगर आपकी थी, बीच में पेंडिंग हो गई थी, तो वर्ष 2024 में ये कार्य आप अपना कर सकते हैं। साथियों, सुख सुविधाओं का जहाँ तक प्रश्न है, तो सुख सुविधाएं तो आपके लिए एक तरीके से सामान्य से मध्यम आपको मिलती रहेंगी, जितनी होनी चाहिए उतनी पर्याप्त मात्रा में आपके लिए उपलब्ध होंगी। आगे बात करते हैं एक भाई प्रेम संबंधों को लेकर के कि आपका कहीं रोमांस चल रहा है, प्रेम प्रसंग आपका बना हुआ है, और जिसके भी साथ है, चाहे वो मेल है या कोई फीमेल है, उनके साथ इस वर्ष 2024 में स्थिति कैसी रहेगी, कितना आप एंजॉय करेंगे या नहीं कर पाएंगे। तो साथियों, बहुत स्पष्ट रूप से आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर जो आपके प्रेम प्रसंग हैं उसकी जो कुछ इस प्रकार की परिस्थितियां बनने के योग बन रहे हैं ग्रहों के द्वारा कि इसमें कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत कमी, शिथिलता, स्पीड जो है बहुत स्लो रहेगी। बहुत ज़्यादा अगर आप ये मान करके चल रहे हो कि भाई 2023 मेरे लिए बहुत पॉजिटिव रहा है, तो 2024 मैं निगेटिव तो नहीं कहूँगा, निगेटिव तो कहना भी नहीं चाहिए क्योंकि ग्रहों की ऐसी स्थिति है भी नहीं, लेकिन हाँ इतना अवश्य है कि ये सामान्य तौर पे चलेगी ये रिलेशनशिप आपकी, सामान्य से मध्यम, बस ऐसे ही कुछ इससे मिलते जुलते ही रिजल्ट्स 2024 में आपके लिए रहेंगे। अगर आप ये कहना चाहते हैं कि भाई काफ़ी टाइम से हैं हम इस रोमांस में, अफेयर जो हमारा चल रहा है, तो क्या शादी वगैरह का कोई योग है 2024 में, तो मैं उसके लिए आपसे यही कहूँगा कि शादी का योग नहीं है। आगे बात करते हैं वैवाहिक संबंधों की। अगर आप विवाहित हैं, महिला हैं या पुरुष हैं, तो आपके वैवाहिक संबंध जो हैं वो कैसे रहेंगे? तो प्रिय साथियों, वैवाहिक संबंधों में थोड़ा सा तनाव दिख रहा है, वैवाहिक सुखों में कमी दिखती है। साथ ही जो आपका जीवन साथी है उसके स्वास्थ्य में भी कमी के संकेत नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर हम आपको कुछ उपाय जरूर देंगे राशि की चर्चा करने के उपरांत, ताकि आपका अपना वैवाहिक जीवन थोड़ा सही ट्रैक पर आ सके और आप उसका सुखों का आनंद ले सकें। यूँ तो हम यहाँ पर यह बात नहीं कह पाएंगे, कहनी भी नहीं चाहिए कि भाई जैसा कि होता है आमतौर पर ग्रहों की कुछ इस तरीके के संकेत होते हैं तो हम कह देते हैं ये बात कि भाई ये आप पर काफ़ी निर्भर करेगा, आपके व्यवहार पर निर्भर करेगा। ये भी बात है, आपके व्यवहार पर निर्भर करेगा, आपकी वाणी पर निर्भर करेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वाणी भी ठीक होगी, व्यवहार भी ठीक होगा। और सबसे एक अच्छी बात तो ये है, प्लस पॉइंट आपके केस में कन्या लगन राशि के जो मित्र हैं, कि इस वर्ष आपके बड़े धार्मिक विचार रहेंगे, बड़े शुद्ध विचार रहेंगे, आपकी सोच बहुत अच्छी रहेगी, बड़ी पॉजिटिव रहेगी। जिस चीज़ को भी आप सोचेंगे, लेंगे, आपका नज़रिया बहुत अच्छा रहेगा। बावजूद इसके रिलेशनशिप में यानी कि वैवाहिक जीवन में थोड़ा तनाव की बात हो तो थोड़ा सा ये गले नहीं उतरती बात, लेकिन यहाँ ऐसी स्थिति दिखती है इसलिए हम ऐसा कह रहे हैं। लेकिन कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कई बार क्या होता है, कई बार ऐसी भी परिस्थितियां बन जाती हैं कि अपनी ओर से कोई कमी नहीं होती, लेकिन जो सामने वाला हमारा जीवन साथी है उसी की तरफ से ही प्रॉब्लम्स काफ़ी क्रिएट हो जाती हैं, उन्हीं के कारण अपने आप को भी दिक्कत पैदा हो जाती है। ऐसा भी होता है। सभी तरीके के लोग हैं संसार में। तो यहाँ पर कुछ ऐसे ही सब, मतलब संबंधों में तनाव बनता दिख रहा है, जो भी हमने बात की है आपसे। लेकिन आपको परेशान नहीं होना, निराश नहीं होना, हम आपको देने जा रहे हैं वो सरल और आसान उपाय, उनको आप करें। अंत में बहुत ही आसान उपाय होंगे जिनको आपको करके काफ़ी रिलीफ मिलेगा और सुकून मिलेगा, अगर आपने उनको उपायों को शिद्दत से और श्रद्धापूर्वक किया और थोड़ा सा समय निकाला उन चीज़ों के लिए। तो, तो साथियों, वैवाहिक जीवन की हमने बात कर ली। अब आ जाते हैं पारिवारिक संबंधों पर। पारिवारिक संबंध आपके बड़े सौहार्दपूर्ण रहने वाले हैं पूरे वर्ष, और विशेष रूप से 1 जनवरी से लेकर के 1 मई तक तो जो आपके संबंध हैं वो तो बहुत ही अच्छे रहेंगे। यानी कि आधा वर्ष समझ लीजिए लगभग बहुत अच्छे जाएंगे, बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग रहेगी आपके और उनके बीच में, बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग रहेगी।
और घर का पूरा सहयोग मिलेगा, घर के आपके जो परिजन हैं, पारिवारिक सदस्य हैं, उनका आपको पूरा सहयोग मिलेगा और आप भी उनके प्रति पूरी तरह से समर्पित रहेंगे, कमिटेड रहेंगे। और साथियों, एक मई के उपरांत भी संबंध अच्छे ही रहेंगे, लेकिन बहुत अच्छे और सौहार्दपूर्ण तो एक जनवरी से एक मई के बीच में रहेंगे। संतान की बात कर लेते हैं। संतान को यानी कि कन्या लगन राशि के जो जातक हैं, माता पिता हैं, उनकी जो संतान है, उनकी ओर से उनको सामान्य या उससे थोड़ा सा नीचे रिजल्ट मिलने की संभावना है इस वर्ष। इसी प्रकार जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स का भी यह है कि हम उनको यहाँ पर सचेत और सावधान करना चाहेंगे। देखिए, अगर आपने थोड़ी भी लापरवाही अपनी पढ़ाई को लेकर के किया तो आपके रिजल्ट्स जो हैं वो डिक्लाइन कर सकते हैं, रिजल्ट प्रभावित हो सकते हैं। तो आपके लिए ये बहुत आवश्यक हो जाता है इस वर्ष 2024 में कि अपना सीरियसली, सीरियस होकर के अपना पूरा फोकस अपनी एजुकेशन पे रखें, अपनी पढ़ाई पर रखें, क्योंकि ग्रहों का सपोर्ट जितना मिलना चाहिए आप स्टूडेंट्स को उस मात्रा में नहीं है। और यहाँ पर ये बहुत क्लियर इंडिकेशंस हैं ग्रहों की ओर से, प्लैनेट्स की ओर से, कि अगर आप मेहनत करेंगे और दिल से मेहनत करेंगे, पूरा टाइम देंगे अपनी पढ़ाई को, अपनी स्टडी को, तभी जाकर के कुछ सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति आपको हो सकेगी। ये बहुत हम स्पष्ट शब्दों में आप अपने स्टूडेंट्स जो हमारे मित्र हैं उनसे कहना चाहते हैं। तो साथियों, ये तो रही चर्चा आप स्टूडेंट्स को लेकर के। अंत में बताना चाहेंगे कि कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। स्वास्थ्य तो देखिए पूरे वर्ष अच्छा ही रहेगा, बीच में जिसकी संभावना जरा ज़्यादा बनती है विशेष रूप से वो 12 फरवरी से लेकर 17 मार्च तक के का जो ड्यूरेशन है, इसमें आप थोड़ा अपने स्वास्थ्य को लेकर के ज़रा ज़्यादा सचेत रहिएगा। इसमें थोड़ा स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, लेकिन वैसे तो ओवरऑल अगर हम हेल्थ की बात करें तो हेल्थ आपका सामान्य से मध्यम बना रहेगा, चलता रहेगा बिना किसी परेशानी के। और अब वो उपाय आपको देना चाहेंगे कि जिनके करने पर एक तो आप बृहस्पति के दिन केले के वृक्ष की पूजा जरूर कर लें, और ये विशेष रूप से 1 जनवरी से 1 मई तक करें। 1 मई के बाद फिर करने की आवश्यकता इतनी नहीं रह जाएगी, लेकिन 1 मई तक तो केले के वृक्ष की पूजा, बृहस्पति की पूजा जरूर करें। और अपने मस्तिष्क पर केसर का तिलक, जिह्वा पर भी तिलक और नाभि पर, 3 जगह आपको तिलक करना है केसर का।
और दूसरा और बहुत इंपॉर्टेंट उपाय जो हम बताने जा रहे हैं, वो आपको क्या करना है, वो आपको करना है ओम राम राहवे नमः, इस मंत्र का जाप कम से कम एक माला प्रतिदिन। और अगर आप, आप मंत्रों का जाप सही उच्चारण नहीं कर सकते हैं, प्रोनाउंसिएशन आपका सही नहीं है, कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं। उसके लिए फिर आपको हम चंडी का स्तोत्र का पाठ बता रहे हैं, आप वो करिएगा। अगर आप चंडी का स्तोत्र का पाठ नियमित रूप से करेंगे तो आपके वैवाहिक सुखों की आपको प्राप्ति हो सकेगी। तो मेरे प्रिय साथियों, अगर आप ये भी चाहते हैं कि आपको और बेहतर रिजल्ट्स की प्राप्ति हो अपने करियर में, जितनी मेहनत करते हैं उससे भी ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट्स आपको मिल पाएँ पूरे वर्ष, तो फिर उसके लिए गणपति जी की पूजा नियमित रूप से करें। जी हाँ, गणपति जी का चालीसा करें, गणपति जी की आरती करें। तो ये हैं वो उपाय जिन छोटे-छोटे जिनको करने पर आपको काफ़ी लाभ की प्राप्ति हो सकती है साथियों। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप कन्या लगन राशि के जातकों का वार्षिक राशिफल वर्ष 2024 का। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, ये चर्चा पसंद आएगी। अगर आपको ये चर्चा पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे भी लोग इस जानकारी का भरपूर लाभ प्राप्त कर सकें। और यदि आप चाहते हैं कि जो भी वीडियोज़ हमारे astrology के टॉपिक पर बनते हैं वे सभी विद नोटिफिकेशन समय रहते आप तक पहुंच सकें, तो आप उसके लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो साथियों, अब समय आ गया है कि जब हम अपने इस कार्यक्रम को यहाँ समाप्त करना चाहते हैं और अपनी वाणी को भी यहाँ विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रिय मित्रगणों से भी लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।